कहा भैया आज फिर उनचास की टीम लगाए लेकिन कुछ नहीं हुआ, फिर उसी तरह उनचास के बदले उनचास मिल गए या तो उनचास चले गए होंगे, यही हुआ होगा बहुत से बहुत। क्योंकि यही होने के लिए आप लोग बार बार वही चीज़ें करते हो। मैं आप लोगों से रिपीटेडली एक बात बोलता हूं कि Dream11 में अगर आपके पास भाई बजट ना हो तो आप लोग टीम मत लगाओ, लेकिन जिस दिन लगाओ उस दिन कम से कम बीस टीम बनाओ, पंद्रह टीम लगाओ, क्योंकि इससे दोस्तों फर्क पड़ता है। आप लोग यकीन नहीं मान रहे होंगे तो आप लोग Dream11 के इस विनर की लिस्ट देख लीजिए। इसने दोस्तों जिस दिन रैंक वन लाई, इसने Dream11 में बीस टीम लगाई थी तो इसकी रैंक वन आ गई। चलिए इसको गोली मारिए, दूसरे विनर को देखते हैं। इसने भी Dream11 में रैंक वन लाई, इसने भी बीस टीम बनाई थी। चलिए इसको भी गोली मारते हैं। तीसरे को देखते हैं, इसने भी Dream11 में रैंक वन लाई और इसने भी दोस्तों बीस टीम बनाई थी। तो क्या ये लोग पागल हैं? क्या ये लोग पागल हैं जो बीस टीम बना रहे हैं? इनके पास ज़्यादा पैसा आ गया है, इनके पास अंबानी है? बिल्कुल भी नहीं। ये लोगों ने Dream11 को हैक करने की स्ट्रेटजी मालूम कर ली है और आप लोग भी Dream11 को हैक करके स्ट्रेटजी मालूम कर सकते हो, क्योंकि Dream11 में विनिंग इसी प्रकार से होती है। Dream11 में पैसे इसी प्रकार से कमाए जाते हैं, क्योंकि Dream11 algorithm का गेम है, साइंस का गेम है, स्किल का गेम है। जिसके पास एल्गोरिदम है, जिसके पास स्किल है, वो आज भी पैसा कमाता है, और जिसके पास एल्गोरिदम नहीं है, स्किल नहीं है, जानकारी नहीं है, समझ नहीं है, वो Dream11 से आज भी भारी भरकम लॉस में रहता है। तो आखिर Dream11 में लॉस करने के पीछे का रीज़न क्या है, किस वजह से Dream11 में एक युवक लॉस करता है और Dream11 में विनिंग कैसे होती है, आज की इस वीडियो के माध्यम से पूरी की पूरी जानकारी आपको बताने वाला हूँ। जिस बंदे ने इस वीडियो को लास्ट तक देख लिया, समझ लीजिए Dream11 में रैंक वन लाने का उसका सीक्रेट कोड ओपन हो जाएगा। क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Dream11 से रैंक वन कैसे लाते हैं, किस स्ट्रेटजी के थ्रू लाते हैं, रैंक वन लाने के लिए कितनी टीम बनानी पड़ती है और क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती हैं जिनके माध्यम से Dream11 में एक युवक की रैंक वन आती है, उसके बारे में ब्रीफली एक्सप्लेन करने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है सभी का Fantasy Help के यूट्यूब चैनल पे। अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे Dream eleven tips, tricks and G L की वगैरह की बेहतरीन जानकारी, इन्फॉर्मेटिव एजुकेशनल वीडियो यहाँ पे आपके लिए आती रहती है। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में जाए ज्वाइन कर लें, जिसके माध्यम से बेहतरीन तरीके से आप लोग यहाँ पर दोस्तों अर्निंग कर पाएंगे। Dream11 में मेगा ग्रैंड लीग विन करने के लिए, ग्रैंड लीग विन करने के लिए हमारे पास कई सारे ऑप्शंस होते हैं। जैसे कि हम सब जानते हैं, हमारे पास फोर्टी नाइन रुपीज़ वाली लीग, फिफ्टी नाइन रुपीज़ वाली लीग और थर्टी नाइन रुपीज़ वाली लीग होती है, जिनमें हम लोग कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके करोड़ों रुपए जीत सकते हैं। लेकिन एक टीम बनाने से विनिंग नहीं होती है, क्योंकि हम एक प्लेयर के भरोसे अपने पैसों का दांव, अपने करोड़ों रुपए का दांव नहीं लगा सकते, क्योंकि पता नहीं वो प्लेयर उस दिन चले कि ना चले। क्योंकि ग्यारह प्लेयर इस टीम के होते हैं और ग्यारह प्लेयर इस टीम के होते हैं, टोटल बाईस प्लेयर हमारे पास होते हैं।
और इन्हीं बाईस प्लेयर की वजह से हम लोग Dream11 में रैंक वन ला पाते हैं, Dream11 से अच्छा पैसा कमा पाते हैं। लेकिन अगर हमारे पास जानकारी नहीं रहेगी, हमारे पास स्ट्रेटजी नहीं रहेगी, सीखने की हमको हमारे पास शक्ति नहीं रहेगी, तब हम लोग Dream11 से कभी भी हम लोग विनिंग नहीं कर पाएंगे। तो ये कुछ बेसिक से स्ट्रक्चर है, कुछ बेसिक सिनेरियोज है जिनको ध्यान में रख के हम लोग Dream11 से रैंक वन ला सकते हैं, अच्छा पैसा कमा सकते हैं। और आप लोग भी Dream11 से अर्निंग करनी है तो आप लोग जो मैं बताने वाला हूँ, जो सीक्रेट बताने वाला हूँ, आप लोग इसको समझ के चलें। मान लीजिए आज एल एस जी और यहाँ पे मुंबई इंडियंस का मैच है, ठीक है, मान लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हमारे सामने ग्यारह प्लेयर इस टीम के हैं, ग्यारह प्लेयर इस टीम के हैं, टोटल बाईस प्लेयर हमारे सामने देखने को मिल रहे हैं। और हमारे पास जो हमारे ऑप्शन है ना, हमारे पास पांच प्लेयर इस टीम के हैं, चार प्लेयर इस टीम के हैं, टोटल नौ प्लेयर हैं जिनको आज हमको कप्तान बनाने का हमारा मन कर रहा है। हमारा समझ में आ रहा है हमको, हमारा हमारा साइकोलॉजी, हमारा दिमाग कह रहा है कि ये नौ प्लेयर आज चलने वाले हैं, इनमें से कोई दो अच्छा अच्छा चल जाएगा। तो हम एक टीम में नौ को तो कप्तान बना के रख नहीं सकते हैं, या एक टीम में नौ को वाइस कैप्टन बना के रख नहीं सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको नौ दुनिया अठारह अठारह टीम बनानी पड़ेगी, जहां पे हम उन्हीं प्लेयर को कैप्टन और एक बार वाइस कैप्टन दो चीज़ में करके रख सकते हैं। इससे हमारी विनिंग स्ट्रेटजी, जो हमारी विनिंग लक है ना, हमारा जो बोलते हैं ना आप लोग लक, जो हमारा विनिंग चांस है वो ज़्यादा बढ़ जाएगा। Ninety nine point nine nine percent हमारे चांसेस बढ़ जाएंगे कि हम लोग Dream11 में उस दिन रैंक वन पर आके करोड़ों वाला प्राइस विन कर लें। लेकिन अगर हमारे पास जानकारी नहीं रहेगी, हमारे पास समझ नहीं रहेगी, हम लोग Dream11 से अगर हम लोग ये चीज़ नहीं कर पाएंगे तो दोस्तों फिर हमारी विनिंग नहीं हो पाएगी। क्योंकि Dream11 में रैंक वन लाना, Dream11 से फर्स्ट रैंक लाना, ये अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ होती है। और जो Dream11 में रैंक वन ला लेता है, जो Dream11 का एल्गोरिथम जान जाता है, सीक्रेट जान जाता है, वो हमेशा से Dream11 में विनिंग करता है, हमेशा से Dream11 में प्रॉफिट कर पाता है। लेकिन जिनके पास सीक्रेट नहीं, जानने का समझने का पूरा पूरा साइकोलॉजी ही उनकी उल्टी पुल्टी है, बस किसी न किसी तरह से टीम बना के सो जाओ, सुबह खाते में दो करोड़ आ जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। Dream11 लक का नहीं, साइंस की गेम है। आज भी जिनके पास साइंस है, आज भी जिनके पास स्किल है, वो विनिंग कर पाते हैं। लक के भरोसे बैठे होते तो भाई एक से एक किस्मत वाले लोग पड़े, लेकिन वो भी करोड़पति नहीं है, क्योंकि Dream11 लखपति नहीं कर, लक के ऊपर नहीं बल्कि स्किल के ऊपर काम करता है। और अगर आप लोग भी Dream11 से करोड़ों वाला प्राइस विन करना चाहते हैं तो आपको ये तो समझ के चलना पड़ेगा कि Dream11 से विनिंग होती कैसे है। और Dream11 से विनिंग इसी प्रकार से होती है कि आप लोग दोस्तों सही तरीके से जानकारी को समझें, स्ट्रेटजीज को समझें, जिनके माध्यम से Dream11 से रैंक वन लाने का पूरा पूरा सीक्रेट आप लोग यहाँ पे जान पाएंगे। अब एक चीज़ आपको मैं जरूर बताना चाहूँगा, Dream11 में रैंक वन लाने के लिए पिच, प्लेयर और परफॉर्मेंस, तीन चीज़ पे आपको दोस्तों ध्यान में रखनी पड़ती है। जी हाँ, तीनों चीज़ें पी से ही स्टार्ट हो सकती हैं, पिच, पी से, पी से प्लेयर, पी से परफॉर्मेंस। और ये तीन चीज़ आपको Dream11 में रैंक वन पर लाने पे बहुत ज़्यादा आपकी दोस्तों हेल्प करने वाली है। क्योंकि मैंने एक चीज़ देखी है, जो लोग रैंक वन पर आते हैं उनकी विनिंग स्ट्रेटजी काफ़ी डिफरेंट लेवल से वर्क करती है। उनकी स्ट्रेटजी, उनकी जानकारी, उनके सीखने की, उनकी जो मतलब बेसिक स्ट्रक्चर होता है, मेरा कहने का ओवरऑल मतलब है, वो सब काफ़ी डिफरेंट लेवल का होता है। और इसी डिफरेंट लेवल की वजह से, इसी सही जानकारी की वजह से, इसी यूनिक स्ट्रेटजी की वजह से Dream11 में रैंक वन लाई जाती है और Dream11 से रैंक वन लाके अच्छा प्राइस कमाया जा सकता है। आप लोग भी, I P L चल रहा है, टी ट्वेंटी के मैचेस चल रहे हैं, आप लोग भी लगातार विनिंग कर पाएंगे, आप लोग लगातार अच्छा पैसा कमा सकते हैं, करोड़ों में प्राइजेस चल रहे हैं। तो आपको ये जानकारी समझ के चलनी पड़ेगी कि Dream11 में विनिंग होती कैसे है, Dream11 का बेसिक स्ट्रक्चर क्या कह रहा है, Dream11 में इन सब चीज़ों का हम लोग दोस्तों कैसे इसका ओवरकम कर सकते हैं। तो रैंक वन लाने के लिए ये बेसिक जानकारी होती है जिसके माध्यम से आपको रैंक वन पे अगर फिट बैठना है तो आपको दोस्तों three member team, four member team, six member team, आपको इन सब चीज़ों में भी आपको इम्प्लीमेंट होना पड़ेगा। आपको ये भी जानना पड़ेगा कि Dream11 में रैंक वन लाने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, ठीक है। तो आइए आपको अभी मोबाइल पर स्क्रीन पर मैं ले चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि Dream11 में सही तरीके से टीम कैसे लगाते हैं और सही तरीके से आप लोग Dream11 से रैंक वन कैसे ला सकते हैं। आइए मोबाइल की स्क्रीन पे आपको ले चलता हूँ।
सो दोस्तों हम लोग आ गए हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे और हम लोग बात करने वाले हैं कि आज कौन कौन से प्लेयर यहाँ पे परफॉर्मेंस करने वाले हैं और कौन से प्लेयर की स्ट्रेटजी यहाँ पे सही तरीके से देखने को हमको मिलने वाली है, उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो टीम बनाने के लिए क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, तो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। हमको स्क्रीन पे यहाँ पे गुरु एंड स्टैट्स दिख रहा होगा, जहाँ पे पहली बात तो हमको यहाँ पे पिच कंडीशन हमको देखने को मिल रही है, जो कि हमारी पिच कंडीशन बैटिंग है। उसके बाद हमको ये बताया जाता है कि good for pace, pacer bowler के लिए ये पिच काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। उसके बाद हमको एवरेज स्कोर के बारे में जानकारी दी जाती है कि जो हमारा एवरेज स्कोर है वो एक सौ छियानवे तक लगभग पहुंच रहा है। उसके बाद वेन्यू की बात करें तो दोस्तों राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में है, वहाँ पर इस मैच का कंडक्शन हमको देखने को मिलता है। अब यहाँ पे हमारे सामने चार ऑप्शंस रहते हैं, wicket keeper, batsman, allrounder, bowler. हम इनका सिलेक्शन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे पहले ये भी देख सकते हैं, अगर गुरु स्टैट्स में आप लोग टाइप करें और यहाँ पे आप लोग मैच स्टैट में जाएंगे तो आपको यहाँ पे वेन्यू के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी, pitch, pitch report, first inning में कितना परफॉर्मेंस रहती है, top winners, team bowling first, toss winners, हर और टॉप प्लेयर इस टाइम के कौन कौन रह चुके हैं, कौन कौन प्लेयर पिछले मैच में परफॉर्म किया है, आपको ये भी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। तो सीधा सीधा यहाँ से आप लोग हर एक चीज़ की जानकारी ले सकते हैं और टीम के बारे में भी जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग बैक आते हैं और टीम बनाना शुरू करते हैं। तो जैसा कि हम सब देख सकते हैं यहाँ पे हेनरिक क्लासन ने यहाँ पे लास्ट मैच खेला था, तो विकेट कीपर में हम लोग इनको रख लेंगे, ठीक है, क्योंकि इनकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रहती है और दिनेश कार्तिक से भी काफ़ी अच्छे विकेट कीपर और बैट्समैन हैं। बैट्समैन की बात करें तो यहाँ पे हमारे सामने ट्रेविस हेड बेहतरीन प्लेयर देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है, जो कि सनराइज हैदराबाद की तरफ से हैं। और फाफ डु प्लेसिस हमारे सामने देखने को मिलेंगे, विराट कोहली मिलेंगे, ठीक है। उसके साथ इसको दोस्तों यहाँ पे हमारे सामने यहाँ पर रजत पट्टीदार हैं, उनको हम लोग टीम में रखेंगे।
और सुरेश प्रभु देसाई को भी रख सकते हैं, लेकिन ये दोस्तों एज अ सब्स्टिट्यूट है तो अभी इनको हम लोग पूरी तरह से अपनी टीम में नहीं रखेंगे। यहाँ पे दोस्तों मैं शर्मा को भी अपनी टीम में रख लेंगे। ऑलराउंडर की बात करें तो भाई यहाँ पे मरक्रम और उसके साथ साथ कैमरन ग्रीन, ये दो प्लेयर हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे क्योंकि इनकी परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी रहती है। बॉलर की बात करें तो हमारे सामने यहाँ पे पैट कमिंस, नटराजन और यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करें तो लोकी फर्ग्यूसन, तीन प्लेयर देखने को मिलेंगे जिनके माध्यम से यहाँ पे हमारी विनिंग काफ़ी अच्छी होगी। अब और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आता है कप्तान उप कप्तान बनाने का, कि सही तरीके से कप्तान और उप कप्तान को हम लोग कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो कप्तान उप कप्तान सेलेक्ट करने के लिए हमारे सामने दो चीज़ें हैं। पहली, ऐसे प्लेयर कप्तान बना दो जिसका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज़्यादा हो, जो कि सब लोग करते हैं, क्योंकि ट्रेविस हेड ने पिछली बार परफॉर्मेंस अच्छी दी थी तो सब लोग ट्रेविस हेड के पीछे पड़े हैं, ठीक है। लेकिन आज के मैच में हम लोग यहाँ पे बनाएंगे कप्तान किसी ऐसे प्लेयर को जो अच्छा परफॉर्मेंस करता हो। तो हम लोग यहाँ पे पैट कमिंस को एज कप्तान बनाएंगे और यहाँ पे हम लोग ट्रेविस हेड को वाइस कैप्टन बना देंगे। और यहाँ पर टीम सेव कर सकते हैं तो टीम आपकी सेव हो जाएगी। हम लोग प्रीव्यू में जाके पहले देख भी सकते हैं कि टीम कैसे बनी है, ठीक है। तो इन सब चीज़ का बहुत बड़ा एडवांटेज देखने को मिलता है, बहुत बड़े रोल देखने को मिलता है। और उम्मीद करते हैं कि अगर आप लोग इन चीज़ों को समझेंगे तो बेहतरीन तरीके से आप लोग विनिंग कर पाएंगे।